पिछले सेशन में हमने नेस्टेड लूप पड़ा था और उससे पिछले सेशन में हमने लूपिंग पड़ लिया है तो आज हम कुछ कोडिंग प्रैक्टिस करेंगे और मैं यहां पर आपको कुछ कोड लिख करके दिखाऊंगा हो सकता है कि वो कोड आप अपने लॉजिक के कोडिंग लिखें तो कुछ और लॉजिक्स हों बट यहां पर मैं सिर्फ यह बताने के कोशिश करूंगा कि कोड लिखा कैसे जाता है तो बहुत सारे इंबिल्ट फॉंक्शन भी दिए गया है पाइटन में जो आप यूज कर सकते तो पहला प्रोग्राम है फेक्टोरियल ऑफ गिवन और यह देखेंगे कैसे फिसे फेक्टोरियल फाइंड आउट करेंगे किसी अपन्बर का चेकन अमबर humour हो नमबर फ्राइम नमबर है या पर नहीं है तीश रा चेगा नमबर इस टो यह वह कारा रेख और सबसे पहले मैं क्या करूंगा एक फाइल बनाने जा रहा हूं अपने प्रोजेक्ट में तो राइट खलीक कर लिजेगा राइट क्लिक करने के बाद आपको चूज करना है पाइफन फाइल प्रफायल का नाम रख लेते हैं में और इसके बाद अब यहां पर लॉजिक लिखेंगे लॉजिक क्या होगा लॉजिक बहुत सिंपल है किसी भी नंबर का फैक्टोरिल फाइंड आउट करने का मतलब होता है कि वन से स्टार्ट कीजिए और कुस नंबर तक जाईए और हर एक नंबर को मिल्टिप्लाई करते हैं जैसे आगर 5 का फैक्टोरिल फाइंड आउट करना ओव फॉर एक्सैंबल तो आंप टॉरल कैसे फैडवर राइंड हो इंटु तो फिर वाल का जो रिजल्ट मुण इंटु तो और उसको लिटा भी कर सकते हैं तो जोieron प्रेदेवल सकते हैं तो बृबड़ चाहें उसके नाम Baragoda नाम से और उसकी गणिश्या तो code में condition क्या होगी loop आपका तब तक चलना चाहिए जब तक कि आप उस number तक नीरीच कर जाते हैं अगर आप increasing order में जा रहे हैं या फिर अगर decreasing में जा रहे हैं तो फिर आपको greater than check करना हो तो n is greater than equal to 2 2 मैंने क्यों लिखा है 2 लिखने से benefit यह होगा 1 तो already मेरे पास result में है है तो मुझे 2 से यह benefit मिल जाएगा कि मुझे 1 तर जाने की जरूत नहीं है क्योंकि 1 already मैंने यहाँ पर रखा हुआ है तो 1 से को मैं multiply करूँगा तो मैं यहाँ पर कुछ code ऐसा लिखा हूँगा result is equal तो मैंने क्या बताया था कि अगर आपके 2 number का multiplication है तो उस multiplication को next वाले number से multiply करेंगे तो इसका मतलब हो गया कि जो पुराना result है उसमें नए वाले number से multiply कर दीजिए तो यह हो गया logic और इसके बाद आप अगर greater than check कर लें तो obvious है आप इसको negative में लेकर कर जाएंगे तो n is equal to n minus 1 और इसके बाद यहाँ पर simple print करा दीजिए result is equal result चलिए run करके check कर लेते है run करने के लिए right click करेंगे right click करने के बाद run my factorial और जब यह run होगा तो यह आप से पूछेगा enter a number to calculate the factorial तो 5 input किया तो result is equal 120 इसी तरी के से इसको दुबारा run कर लेते हैं दुबारा run किया फिर input मांगा 6 तो यह होगा आपका result 720 तो यह आपका factorial का program है अगर आप चाहते हैं कि increasing order में हो तो यह आप क्या कीजिए condition आपको change करनी पड़ेगी condition यह हो जाएगी कि आप 1 से start करेंगे और आप अपने number तक जाएंगे तो आपको एक variable और लेना पड़ेगा यहाँ पर that is i is equal to 1 तो यह i is equal to 1 क्यों लिया हुआ है क्योंकि मैं check करूंगा कि जब तक यह i is n तक ना पहुंच जाए तो i is less than equal to 1 तो जो i की value होगी वही result से multiply करेंगे तो यहाँ पर result को मैंने i से multiply कर दिया और अब इस i को यहाँ पर increment करेंगे और तब तक करेंगे जब तक कि वह n तक नहीं पहुंच जाता है तो यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा i is equal to i plus 1 तो चलिए इसको run करके check कर लेते हैं run किया, number input किया that is 5 तो result आ गया 120 इसी तरीके से अगर यहाँ पर input किया हमने 6 तो result आ गया 720 अगर input किया हमने यहाँ पर 0 तो 0 का factorial क्या होता है that is 1 तो यह हमारा result आ गया तो यह ऐसे कुछ factorial आप calculate कर सकते हैं तो मुझे उमीद है कि आपको यह code समझ में आ गया होगा तो मुझे उमीद है कि यह जिस समझ में आ गया उमीद बागी के प्रोग्राम मैं नेक्स वीडियो हमता होगा मुझे उमीद है कि आपको यह logic समझ में आ गया होगा और अगर आपको यह video अच्छा लग रहा हो और आपको सारे tutorial समझ में आ रहे हो तो प्लीज लाइक कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए थैंक्यू तो बाई